प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे प्रश्नावली 4.4 के प्रश्न। देखिए तीसरा प्रश्न, निम्नलिखित को हल कीजिए। इसमें हमें क्या करना है, कथन दिया हुआ है, कथन को पढ़ करके समझ करके समीकरण बनाना है और फिर उसका हल बताना है। देखिए, इरफान कहता है कि उसके पास परमीत के पास जितने कंचे हैं उनके पांच गुने से सात अधिक कंचे हैं। इरफान के पास सैंतीस कंचे हैं, परमीत के पास कितने कंचे हैं? यहां पर हमें मानना पड़ेगा अंग्रेजी के ए से लेके जेड तक के कोई से अक्षर को आप मान सकते हैं। माना कि परमीत के पास कंचों की संख्या है वो एक्स है, है ना। अपन लिखेंगे माना कि परमीत के पास कंचों की संख्या बराबर एक्स है। ठीक है, अब जैसा प्रश्न में कहा जाए उसके अनुसार आप समीकरण बनाइए। इरफान कहता है कि उसके पास परमीत के पास जितने कंचे हैं उसके पांच गुने, तो अपन देखते हैं कि इरफान के पास कितने कंचे हैं। यदि परमीत के पास एक्स कंचे हैं तो इरफान के पास कंचों की संख्या परमीत के पास कंचों की संख्या का पांच गुना, यही तो है कि उसके पास परमीत के पास जितने कंचे हैं उसके पांच गुने से सात अधिक, तो ये सात और जोड़ दीजिए। सरल करने पर पांच एक्स प्लस सात। प्रश्न में क्या कहा गया है कि इरफान के पास सैंतीस कंचे हैं, इसका मतलब इरफान के पास जो ये कंचे हैं पांच एक्स प्लस सात, इनका मान यानी ये किसके बराबर है, सैंतीस के बराबर है। प्रश्न में हमें ये कहा गया है, इसलिए अपन यहां लिख देंगे प्रश्नानुसार। ठीक है, तो अपना समीकरण क्या बना, पांच एक्स प्लस सात बराबर सैंतीस। अब अपन इस समीकरण को हल करके x का मान बता देंगे। x का मान बताने से क्या आएगा कि परमीत के पास कंचों की संख्या कितनी है। देखिए इसे अगली स्लाइड पर। समीकरण अपना है पांच एक्स प्लस सात बराबर सैंतीस। पांच एक्स प्लस सात बराबर सैंतीस, ये अपना समीकरण है। अब इस समीकरण को हल करना है तो सबसे पहले चरपद के अतिरिक्त जो संख्या है उनका पक्षांतरण करेंगे, तो पांच एक्स बराबर सैंतीस दूसरी साइड में है, जैसे कि जैसे प्लस सात दूसरे पक्ष में जाएंगे तो ये हो गए माइनस सात, और अपन यहाँ लिख देंगे पक्षांतरण से।
पांच एक्स बराबर सैंतीस में से सात गए तीस। ठीक है, अब अपना समीकरण बन गया पांच एक्स बराबर तीस। इसे आगे हल करने के लिए अपन देखेंगे कि चर किससे गुणा है, पांच से। तो अपन क्या करेंगे, समीकरण के दोनों पक्षों में पांच का भाग दे देंगे। क्या लिखेंगे यहाँ, दोनों पक्षों में पांच का भाग देने पर, देखिए इस प्रकार समीकरण है अपना पांच एक्स बराबर तीस, दोनों पक्षों में समान संख्या पांच का भाग देने पर पांच से पांच कैंसिल, पांच का भाग तीस में छह बार, यानी x बराबर छः। अपने समीकरण का हल है x बराबर छः, यानी परमीत के पास कंचों की संख्या कितनी है, छः। ठीक है, देखिए अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, लक्ष्मी के पिता की आयु उनपचास वर्ष है, उनकी आयु लक्ष्मी की आयु के तीन गुने से चार वर्ष अधिक है, लक्ष्मी की आयु क्या है? यहां भी हमें लक्ष्मी की आयु को मानना पड़ेगा। माना कि लक्ष्मी की आयु वाई वर्ष है, यहां लिखेंगे अपन, माना कि लक्ष्मी की आयु बराबर वाई वर्ष। ठीक है, ऐसे लेके जेड तक के कोई से अल्फाबेट को आप मान सकते हैं, है ना। जैसे यहाँ वाई चर है, उससे पूर्व के प्रश्न में एक्स चर था। अब आप प्रश्न के अनुसार, कथन के अनुसार समीकरण बनाइए। लक्ष्मी के पिता की आयु उनपचास वर्ष है, ठीक है, उनकी आयु यानी पिता की आयु लक्ष्मी की आयु के तीन गुने से चार वर्ष अधिक है। यदि लक्ष्मी की आयु वाई वर्ष है तो अपन देखते हैं कि उसके पिताजी की आयु इस कथन के अनुसार कितनी बनती है। पिता की आयु लक्ष्मी की आयु के तीन गुने, यानी ये लक्ष्मी की आयु इसके तीन गुने यानी तीन से गुणा कर दिया, से चार वर्ष अधिक है, यानी ये प्लस चार। सरल करें इसे तो तीन वाई प्लस चार, ये पिताजी की आयु हो गई, लक्ष्मी के पिताजी की आयु हो गई तीन वाई प्लस चार। ठीक है, अब देखिए प्रश्न में क्या कहा गया है कि लक्ष्मी के पिता की आयु उनपचास वर्ष है, यानी प्रश्न अनुसार ये जो तीन वाई प्लस चार का मान है किसके बराबर है, उनपचास के। तो अपन क्या लिखेंगे, प्रश्न अनुसार तीन वाई प्लस चार बराबर उनपचास, ये अपना समीकरण बन गया। अब अपन इस समीकरण को हल करके और चर यानी y का मान बताएंगे। y का मान बताने से क्या मान आ जाएगा, लक्ष्मी की आयु आ जाएगी। इस समीकरण तीन वाई प्लस चार बराबर उनपचास को अपन पहले हल करेंगे। तीन वाई प्लस चार बराबर उनपचास वर्ष। चर पद के अतिरिक्त जो संख्या है उसका पक्षांतरण करेंगे, दूसरे पक्ष में ले जाएंगे उसे, तो तीन वाई बराबर उनपचास राइट हैंड साइड में है, प्लस चार है, दूसरे पक्ष में आने पर माइनस चार, माइनस चार क्यों हुए, पक्षांतरण से। तीन वाई उनपचास में से चार जाने पर घटाने पर रिजल्ट है वो पैंतालीस, तो अपना समीकरण बन गया तीन वाई बराबर पैंतालीस। अब आप देखिए जो चर है यानी y है किससे गुणा है, तीन से गुणा है, तो अपन क्या करेंगे, समीकरण के दोनों पक्षों को तीन से भाग दे देंगे। समीकरण के दोनों पक्षों में तीन का भाग देंगे और यहां क्या लिखेंगे, दोनों पक्षों में तीन का भाग देने पर तीन वाई बराबर पैंतालीस, ये अपना समीकरण है। दोनों पक्षों में तीन का भाग दिया तो तीन से तीन कैंसिल, तीन का भाग पैंतालीस में पंद्रह बार, तो इधर बचा y बराबर पैंतालीस। ये समीकरण का हल है। Y अपन ने क्या माना था, देखिए लक्ष्मी की आयु y वर्ष यानी कितना, पंद्रह वर्ष, यही तो आया, लक्ष्मी की आयु पंद्रह वर्ष। देखिए अगला प्रश्न, सुंदरग्राम के निवासियों ने अपने गांव के एक बाग में कुछ पेड़ लगाए। इनमें से कुछ पेड़ फलों के पेड़ थे। उन पेड़ों की संख्या जो फलों के नहीं थे, फलों वाले पेड़ों की संख्या के तिगुने से दो अधिक थी, है ना। यदि ऐसे पेड़ों की संख्या जो फलों के नहीं थे सतहत्तर है, तो लगाए गए फलों के पेड़ों की संख्या क्या थी। देखिए एक गांव के एक बगीचे में कुछ पौधे लगाए गए जिनमें से कुछ फलदार पौधे हैं और कुछ फलों के नहीं है, है ना। तो लगाए गए फलों के पेड़ों की संख्या क्या है, तो इन्हें हमें मानना पड़ेगा। माना कि लगाए गए फलों के पेड़ों की संख्या P है, है ना। अपन चर के रूप में किसी भी अक्षर को A से लेके Z तक के कोई से अक्षर को मान सकते हैं। तो क्या लिखेंगे अपन, माना कि माना कि फलों के पेड़ों की संख्या बराबर P है। ठीक है, अब देखते हैं कि यदि फलों के पेड़ों की संख्या P है तो ऐसे पेड़ जो फलों के नहीं थे उनकी संख्या कितनी बनती है प्रश्न के अनुसार। तो जो फलों के नहीं थे उन पेड़ों की संख्या, देखिए जो फलों के पेड़ नहीं थे फलों वाले पेड़ों की संख्या के तिगुने से, यानी फलों वाले पेड़ों के तिगुने, यानी इनको तीन से गुणा कर दें, तिगुने से दो अधिक यानी प्लस दो, तो क्या हो गया तीन पी प्लस दो। तो जो फलों के नहीं थे उन पेड़ों की संख्या है तीन पी प्लस दो। लेकिन हमें क्या कहा गया है प्रश्न में कि यदि ऐसे पेड़ों की संख्या जो फलों के नहीं थे वो सतहत्तर है, इसका मतलब तीन पी प्लस दो इनका मान किसके बराबर है, तीन पी प्लस दो, यानी जो फलों के नहीं थे उन पेड़ों की संख्या सतहत्तर है, इसका मतलब तीन पी प्लस दो बराबर सतहत्तर है। अपना ये समीकरण है। ये कैसे आया, ये अपने को प्रश्न में कहा गया है, इसलिए तो अपन क्या लिखेंगे यहाँ प्रश्न अनुसार कि जो फलों के पेड़ नहीं थे उनकी संख्या सतहत्तर है, इसका मतलब तीन पी प्लस दो सतहत्तर के बराबर है। तो अपना समीकरण क्या आ गया, तीन पी प्लस दो बराबर सतहत्तर। इस समीकरण को हल करके पी का मान बताएंगे, पी का मान आने से फलों के पेड़ों की संख्या आ जाएगी। तो अब क्या करें अपन, इस समीकरण को हल करें। समीकरण है तीन पी प्लस दो बराबर सतहत्तर, तीन पी प्लस दो बराबर सतहत्तर। चरपद के अतिरिक्त जो संख्या है उसका पक्षांतरण कर देंगे, यानी बराबर के दूसरी साइड में, तो सतहत्तर है जैसे कि जैसे प्लस दो दूसरे पक्ष में जाने पर माइनस के दो, यहां लिख देंगे अपन पक्षांतरण से। सरल करने पर तीन पी बराबर सतहत्तर में से दो घटाएंगे पिचहत्तर। अब अपना जो समीकरण है वो बन गया तीन पी बराबर पिचहत्तर। देखिए चर पी किससे गुणा है, तीन से, तो अपन क्या करेंगे कि समीकरण के दोनों पक्षों में तीन का भाग देंगे, जिससे कि चर का मान पी का मान आ जाएगा। तो क्या लिखेंगे यहाँ, दोनों पक्षों में, दोनों पक्षों में तीन का भाग देने पर, देखिए इस प्रकार तीन पी बराबर पिचहत्तर ये अपना समीकरण है। इसके दोनों पक्षों में समान संख्या तीन का भाग देंगे, फिर सरल करेंगे, तीन से तीन कैंसिल, तो यहाँ बचेगा पी। पिचहत्तर में तीन का भाग देंगे, तीन दूनी छः बचा एक पंद्रह, पंद्रह में तीन का भाग पाँच बार, पी बराबर पच्चीस। तो पी बराबर पच्चीस, पी किसको माना है अपन ने कि फलों के पेड़ों की संख्या बराबर पी है, तो पी का मान कितना है पच्चीस। पच्चीस पेड़ है वो फलों के पेड़ है, यही तो है। ठीक है, देखिए अगला प्रश्न, निम्नलिखित पहेली को हल कीजिए। हमें एक पहेली दी गई है, इसे पढ़ करके समझ करके एक समीकरण बनाना है, फिर जो समीकरण का हल आएगा वही पहेली का अर्थ होगा। देखिए पहेली किस प्रकार है, मैं एक संख्या हूं, मेरी पहचान बताओ, मुझे सात बार लो, सात बार लो, इसका मतलब उस संख्या को सात से गुणा करना है, और एक पचास जोड़ो यानी इसमें पचास जोड़ने हैं। एक तिहरे शतक तक यानी तीन सौ तक पहुंचने के लिए आपको अभी चालीस चाहिए, यानी चालीस कम है, तीन सौ में से चालीस कम है, यानी दो सौ साठ इसका मान है। तो अपन क्या लिखेंगे सबसे पहले, माना कि वह संख्या x है। ठीक है, अब देखिए आप जैसा पहली में कहा जाए उसके अनुसार हमें समीकरण बनानी है। मैं एक संख्या हूं यानी x है, मुझे सात बार लो यानी x को आप सात से गुणा करें तो रिजल्ट आएगा सात एक्स। ठीक है, और एक पचास जोड़ो यानी पचास जोड़िए, इसका मतलब सात एक्स प्लस पचास, यहां तक ये हो गया। फिर ये क्या कह रहे हैं कि अभी तक जो मान है वो एक तीरे शतक तक पहुंचने के लिए आपको अभी चालीस चाहिए, यानी यहां तक का जो मान हुआ है वो तीन सौ में तीरे शतक तक पहुंचने में अभी आपको चालीस चाहिए, यानी चालीस कम है, इसका मतलब ये दो सौ साठ के बराबर है। तो प्रश्न अनुसार सात एक्स प्लस पचास ये किसके बराबर है, दो सौ साठ के। तो अपना समीकरण बन गया सात एक्स प्लस पचास बराबर दो सौ साठ। अब इस समीकरण को अपन हल करेंगे, वही पहली का अर्थ होगा। ठीक है, तो अपना समीकरण है सात एक्स प्लस पचास बराबर दो सौ साठ, सात एक्स प्लस पचास बराबर दो सौ साठ। चरपद के अतिरिक्त जो संख्या है उसका पक्षांतरण करेंगे तो 260 राइट हैंड साइड में है, जैसे कि जैसे प्लस के 50 इधर आने पर माइनस के 50, यहां अपन लिख देंगे पक्षांतरण से ठीक है, सात एक्स बराबर दो सौ साठ में से पचास घटाने पर दो सौ दस। अब अपना समीकरण बन गया सात एक्स बराबर दो सौ दस। देखिए x जो चर है वो किससे गुणा है, सात से। तो अब हम क्या करेंगे कि समीकरण के दोनों पक्षों में सात का भाग देंगे। तो यहाँ क्या लिखेंगे, दोनों पक्षों में समीकरण के दोनों पक्षों में सात का भाग देने पर, देखिए इस प्रकार ये अपना समीकरण सात एक्स बराबर दो सौ दस, दोनों पक्षों में समान संख्या सात का भाग, तो सात से सात कैंसिल और सात का भाग इक्कीस में तीन बार, ये जीरो है इट इज, तो x बराबर तीस। इसका मतलब चर का मान तीस है, वह संख्या पहली में वह संख्या कितनी है, तीस। इसका अपन सत्यापन भी कर लें, जांच कर लें इसकी। देखिए यही तो था अपना समीकरण, वह संख्या उसके सात गुने में, तो सात इंटू तीस, पचास जोड़ने पर उसका मान है वो तेरह शतक में चालीस अभी कम है, यानी दो सौ साठ के बराबर। सात इक्कीस, दो सौ दस प्लस पचास बराबर दो सौ साठ, दो जोड़ने पर दोनों को दो सौ साठ बराबर, दूसरी साइड में भी दो सौ साठ है ना। इसका मतलब लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड। ठीक है बच्चों, बच्चों आज के वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक आप घर पर निरंतर अभ्यास करते रहिए, गणित में अभ्यास बहुत जरूरी है। धन्यवाद।